नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का ऑनलाइन प्लेटफॉर्म वेदाक्षी क्लासेस में। मैं आकांक्षा मैम, आपकी बायोलॉजी टीचर। बच्चों, आज के इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करेंगे क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी को। क्लास ट्वेल्थ की बायोलॉजी जिसमें चैप्टर आपका चल रहा है मानव में जनन, और मानव में जनन के दो लेक्चर्स जो हैं वो अपलोड कर दिए गए और आप लोगों ने देख भी लिया। आई होप आपको वो लेक्चर अच्छे तरीके से समझ में आ गए होंगे। मानव में जनन में आप पढ़ रहे हैं नर जननांग के बारे में, ठीक है बच्चों, यानी male reproductive system. Male reproductive system के दो वीडियोस आपने देख लिए जिसमें आपने टेस्टिस के बारे में पढ़ा। पहले आपने पढ़ा कि कैसे डिवाइड किया गया है, कितने अंग होते हैं, फिर उस अंग में सबसे महत्वपूर्ण मेन मुख्य जनन अंग टेस्टिस, उसकी संरचना आपने बाहर पढ़ी और आंतरिक, ठीक है। और फिर उसमें आपने पढ़ा इसके पहले के लेक्चर में सेमिनिफेरस ट्यूबल्स के बारे में, शुक्रजनन नलिकाएं, कैसे ये नलिकाएं शुक्राणुओं का निर्माण करती हैं, और आई होप आपको समझ में भी आ गया। ऐसे ही आपको इस चैप्टर के आगे के लेक्चर भी समझ में आए। बस आप हमारे साथ जुड़े रहिए और बहुत मन लगाकर आप लेक्चर को देखिए और समझिए। मैंने बोला है बच्चों कि आपको कोई भी डाउट होता है, कोई भी प्रॉब्लम होती है, तो जो हमारा ग्रुप बना है बायोलॉजी डॉट डाउट के नाम से, तो बायोलॉजी डाउट में आप अपने डाउट जो हैं उनका डिस्कशन कर सकते हैं। जो भी आपको डाउट होते हैं वो डाउट गॉन बायोलॉजी में आप अपने डिस्कशन को डाल सकते हैं, ठीक है, कि मैम क्या है, कैसे समझ में नहीं आ रहा, आपको उसका आंसर मिल जाएगा। बट अभी तक दो वीडियोस को देख के हमें बड़ी खुशी की बात है कि आप लोगों ने उसमें जो कमेंट्स दिए कि मैम मुझे अच्छी तरीके से आया, कुछ बच्चों ने तो उसका इवन चार्ट भी बना के उसमें डाला कि मैम इसके बाद ये बन रहा है, इसके बाद ये, बड़ा अच्छा लगा कि आप लोग बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हो और ये देखकर हमारी भी उत्सुकता आपके लिए बढ़ जाती है, मेहनत करने का जो जज्बा है वो बढ़ जाता है। लगता है बच्चे बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं, बच्चे बहुत पढ़ रहे हैं, तो अब इनके साथ हमें भी लगना, हमें और भी मेहनत करनी, ताकि आप भी हमारे साथ और भी मेहनत करें, ठीक है बच्चों। तो ज़्यादा बात नहीं करते हैं, इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं कौन-कौन से सहायक जनन अंग हैं नर में जो अपना कार्य करते हैं और नर जननांग को पूरा करते हैं। तो देखते हैं अगला अंग के बारे में, ठीक है बच्चों। अगले अंग में देखिए सहायक नर जननांग, सहायक नर जननांग।
ठीक, यानी मुख्य जननांग क्या है? टेस्टिस, वन पेयर टेस्टिस, जो कि आप पढ़ चुके हैं। अब कौन कौन से ऐसे जनन अंग हैं जो सहायता करते हैं? भाई टेस्टिस में शुक्राणु तो बन गए, अब शुक्राणुओं का परिपक्वन कैसे हो, कहाँ से कहाँ शुक्राणु गति करते हैं, वो अब हमको सहायक अंगों में देखना है। ठीक है बच्चों, तो एक बार फिर से हमें फिगर बनाना पड़ेगा, तभी तो आपको समझ में आएगा। तो थोड़ा सा साइड में बच्चों फिगर बनाते हैं। जो सबसे पहले जनन अंग का बनाया था, सबसे पहले जो जनन अंग का आपने फिगर बनाया था, सबसे पहले थोड़ा सा उस फिगर की ओर चलेंगे, क्योंकि जब तक फिगर नहीं बनेगा बच्चों तब तक आपको समझ में नहीं आएगा कि सहायक जननांग कहाँ पर और कैसे स्थित होते हैं। ये देखिए, जब सबसे पहले जननांग आपने पढ़े तो सबसे पहला यही फिगर आपका बना है। आप नोट्स बना रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, आपने दिखाया भी मैम इसके बाद ये बनेगा, इसके बाद ये। तो उन्हीं नोट्स में देखिए आपने बनाया होगा सबसे पहला फिगर। ठीक, ये वाला पोर्शन हमारा कंप्लीट हो चुका है बच्चों, टेस्टिस वाला, और आपको समझ में भी आ गया। आज का जो पोर्शन है वो ये है, यहाँ से ये पूरा, इसको हम लोग फिनिश करने वाले हैं। ठीक है, तो देखिए एक फिगर टेस्टिस का भी बच्चों हमने बनाया आंतरिक का, एक फिगर ऐसा भी बना, ऐसा। समझाते समय बच्चों ये फिगर हमने बनाया था, देखिए इस तरीके से ऐसा फिगर बना, थोड़ा सा इस तरीके का ये आप देखते हैं। हम लोग को इस टॉपिक पे जाना है आज। ठीक, आपको ये पता है बच्चों कि ये सेमिनिफेरस ट्यूबल्स होती, यानी शुक्र जनन नलिकाएं होती हैं। ये ये क्या होती है? शुक्र जनन नलिकाएं, जिनकी संख्या आपने ढाई सौ से लेकर तीन सौ पढ़ी। ठीक, और इन्हीं नलिकाओं में निर्माण किसका होता है? शुक्राणु का। बट जो शुक्राणु बनते हैं ये अचल होते हैं। ये कैसे होते हैं टेस्टिस में? अचल। जब आपसे क्वेश्चन किया शुक्राणु कहाँ बनते तो आप बताओगे टेस्टिस में। ठीक है, और शरीर के तापमान से कितना तापमान कम हो जाता है? लगभग दो डिग्री से तीन डिग्री और अधिकतम चार डिग्री सेल्सियस। ये कम तापमान होता है शरीर से, इस कम तापमान पर शुक्राणु बनते, यही कारण है कि वृषण उदर गुहा से बाहर स्थित होते हैं। आप देखिए इस वाले पार्ट में, इस वाले क्या बन चुके हैं? शुक्राणु।
बनकर एक कॉमन डक्ट में आ चुके हैं यहाँ पर। ये क्या होता है? ये कॉमन डक्ट होता है वृषण का, ठीक है। अब हमको सहायक अंग में देखिए यहाँ पर, इधर देखिए बच्चों, सहायक अंग क्या है? अधिवृषण। क्या पढ़ना है? अधिवृषण पढ़ना है, ठीक है। देखिए अधिवृषण वृषण के पीछे स्थित, या देखिए अधिवृषण जो है ये वृषण के पीछे स्थित लगभग छह मीटर लंबी, कितनी बच्चों? छह मीटर लंबी एक नलिका होती है, ठीक। यानी जो अधिवृषण है ये कहां पर? वृषण के पीछे। हम यहां लिख सकते हैं कि ये वृषण के पश्च भाग में, ये कहाँ? वृषण के पश्च भाग में स्थित। वृषण के कहाँ स्थित होती है बच्चों? ये वृषण के पश्च भाग में स्थित होती, ठीक। देखते हैं ये ये जो अधिवृषण है इसके तीन भाग होते हैं। इसको बच्चों तीन भाग में बांटा गया, ठीक है। कितने भाग होते हैं? तीन भाग। इसके बच्चों कितने भाग हैं? तीन। देखते हैं कौन कौन से। देखिए तीन भाग में सबसे पहले शीर्ष अधिवृषण, ठीक। फिर क्या है? काय अधिवृषण। फिर बच्चों क्या है? पुच्छ अधिवृषण, पुच्छ अधिवृषण, ठीक। ये देखिए सबसे पहला जो ये भाग है ये है शीर्ष अधिवृषण, ठीक। ये क्या है बच्चों? ये है शीर्ष अधिवृषण और ये संयोजी ऊतक द्वारा, ठीक। किसके द्वारा? संयोजी ऊतक द्वारा। ये किसके द्वारा? संयोजी ऊतक द्वारा, ठीक। ऊतक के द्वारा शुक्र जनन नलिका, शुक्रजन नलिका से जुड़ा होता है। किससे? शुक्रजन नलिका से जुड़ा होता जो शीर्ष है, ये देखिए ये जो शीर्ष है ये संयोजी ऊतक है इसमें, और ये संयोजी ऊतक अधिवृषण के शीर्ष को किसमें जोड़ते हैं? शुक्रजन नलिका में, ठीक। कहां से? शुक्रजन नलिका से जुड़ा होता है। अगला देखिए शुक्रजनन नलिकाएं, शुक्रजन नलिकाएं इसी भाग में, इसी भाग में क्या होती बच्चों? खुलती। क्यों? आप देखो, जब ये भाग संयोजी ऊतक के द्वारा किससे जुड़ा है? शुक्रजनन नलिकाओं के खंड में। तो शुक्रजनन नलिकाएँ भी किसमें खुलेंगी आकर? शीर्ष भाग में भी खुलेंगी, क्योंकि ये भाग इसी से जुड़ा। बच्चों, इसी भाग से, यानी यहाँ से इन नलिकाओं के द्वारा, ये ऊतक है और ऊतकों के बीच नलिकाएँ हैं, इन नलिकाओं के द्वारा जो शुक्राणु है, ठीक है, शुक्राणु अधिवृषण के अधिवृषण के कहाँ पर पहुँचते हैं? शीर्ष में पहुँचते हैं। कहाँ पर? शीर्ष में पहुँचते हैं, ठीक। यानी वन टेस्टिस में गए थे, संयोजी ऊतक के द्वारा शुक्रजनन नलिका से जुड़ता है भाग, और शुक्रजनन नलिकाएँ जो इसी भाग में खुलती। शुक्रजनन नलिकाओं में जो शुक्राणु बनते हैं, ये अधिवृषण के कहाँ पर खुलते हैं? शीर्ष में आते हैं, शीर्ष में पहुँचते हैं, ठीक। समझ में आया? अब देखिए अगला भाग देखिए क्या है। अगला एक लंबवत भाग जो पृष्ठ में, यह वृषण के पश्च तल पर स्थित है। कहां पर देखिए, पश्च तल पर स्थित है, ठीक है। अब शुक्राणु शीर्ष से कहां आ जाते हैं? काय अधिवृषण में। कहां आ जाते हैं बच्चों? काय अधिवृषण में आ जाते हैं, ठीक। अगला देखिए निचला भाग, निचला भाग देखिए, निचले भाग में क्या कह रहा है? यह कुंडलित भाग है, यह शुक्रवाहिनी से जुड़ा होता है, शुक्रवाहिनी से जुड़ा होता है। देखो बच्चों, यानी अब पूरा देख लेते हैं। अधिवृषण छह मीटर लंबी और कह सकते हैं बच्चों अत्यंत अत्यंत कुंडलित कुंडलित नलिका है। अत्यंत कुंडलित क्या है? नलिका है। ये वृषण के पश्च तल पर स्थित है। इसके तीन भाग हैं। इसके कितने भाग हैं बच्चों? तीन। सबसे ऊपर शीर्ष अधिवृषण है, संयोजी पेशी ऊतक द्वारा शुक्रजनन नलिका से जुड़ा है और शुक्रजनन नलिकाएं जो है इसी भाग में खुलती हैं। और शुक्रजनन नलिका में बनने वाले जो शुक्राणु हैं वो सबसे पहले कहाँ आते हैं? शीर्ष में। शीर्ष के बाद लंबवत नलिका अधिवृषण की होती है, जिसे कायाधिवृषण कहते हैं। इसके बाद नीचे की ओर ये कुंडलित रूप में बदल के किससे जुड़ जाती है आकर? ये शुक्रवाहिनी से जुड़ जाती है। बच्चों, सबसे इंपॉर्टेंट इसकी बात, सबसे इंपॉर्टेंट इसका कार्य इसका कार्य देखिए क्या, इस भाग में भाग में शुक्राणुओं का शुक्राणुओं का परिपक्वन होता है, परिपक्वन होता है बच्चों, ठीक है। अर्थात शुक्राणु शुक्राणु गतिशील होकर जनन योग्य हो जाते हैं, जनन योग्य हो जाते हैं। क्लियर? बहुत बढ़िया पॉइंट। यानी इसी भाग में शुक्राणुओं का पूर्ण परिपक्वन होता है, शुक्राणु गतिशील होते हैं और जनन के योग्य हो जाते हैं। किसके? जनन के योग्य। समझ में आपसे क्वेश्चन किया जाएगा, शुक्राणु कहाँ बनते हैं? टेस्टिस में। शुक्राणुओं का परिपक्वन कहाँ होता है? शुक्राणु गति करने के योग्य कहाँ पर बनते हैं? तो अधिवृषण। और क्या अधिवृषण के किस भाग में? तो अधिवृषण के किस भाग में? काय और बाद में पुच्छ भाग। क्लियर? तो ये था सहायक का पहला भाग अधिवृषण। ठीक, अब देखिए, अब हमको पढ़ना है ये वाला भाग। ठीक, ये भाग पढ़ना है यानी कि शुक्रवाहिनी के बारे में। तो जान लेते हैं बच्चों शुक्रवाहिनी के बारे में। अगला भाग देखिए शुक्रवाहिनी। ठीक, अभी आपने क्या बनाया? सारा मटेरियल आप फिगर से समझो। सारा मटेरियल जब आप फिगर से समझोगे बच्चों तो हमको ज्यादा बताने की जरूरत आपको पड़ेगी ही नहीं। ठीक, अब बच्चों देखिए, इसका काम थोड़ा कम करते हैं, ठीक है, मेन टॉपिक पे आते हैं। ये फिगर में आपके बना हुआ है इधर, ठीक है, यहाँ पर ये वाला पार्ट हमें पढ़ना है, पूरा क्लियर करना है इसको। क्या है इस पार्ट की भाई विशेषता, तो ये देखते हैं।
यह अधिवृषण के बाद की, किसके बच्चों? अधिवृषण के बाद की कितने? 45 सेंटीमीटर से लगभग 48 सेंटीमीटर लंबी लंबी नलिका है, नलिका होती। पहला पॉइंट क्लियर, यानी ये अधिवृषण के बाद की लगभग कितनी? लगभग 45 से 48 सेंटीमीटर लंबी नलिका होती है। बच्चों, यह नलिका यह नलिका नलिका मूत्राशय के ऊपर अर्धकुंडलित अर्धकुंडलित फंदा बनाती फंदा बनाती सारा मटेरियल फिगर में। ये देखिए, ये 45 से 48 सेंटीमीटर लंबी नलिका है और ये नलिका यहाँ पर क्या है? मूत्राशय। यहाँ पर क्या है बच्चों? मूत्राशय। और ये मूत्राशय के ऊपर देखिए अर्धकुंडलित, पूरा अगर घूम जाता तो कुंडलित, अर्धकुंडलित क्या बनाती है? फंदा बनाती है। क्लियर फिगर में, ठीक। यह प्राय दो भागों में, दो भागों में बटी होती है। कितने भागों में? दो भागों में बटी। कौन कौन से? एक भाग है स्खलन नलिका, स्खलन नलिका, और एक भाग है वक्षण नलिका। ठीक, ये देखो, ये दो भागों में बट जाती। एक ये भाग क्या है? स्खलन नलिका, और ये भाग क्या है? ये भाग क्या है? वक्षण नलिका। क्या है बच्चों? वक्षण नलिका। अब देखिए, जो स्खलन नलिका है, ये नलिका प्राय शुक्राशय में खुलती है, शुक्राशय में, ठीक। और जो मूत्राशय का मूत्रवाहिनी होती, मूत्राशय की मूत्रवाहिनी होती है, वो भी किसमें खुलती है? स्खलन नलिका। तो स्खलन नलिका क्या है?
मूत्र मार्ग ठीक है, और शुक्रवाहिनी के बीच की एक संयोजक कड़ी, ठीक है, मूत्र मार्ग और किसके बीच की? शुक्रवाहिनी के बीच की एक क्या है? संयोजक कड़ी। कैसे? भाई, ये एक मध्य में नलिका है और इसी नलिका में क्या खुल जाती है? मूत्रवाहिनी। तो ये कॉमन नलिका में बदल जाती। ये किस नलिका में बदल जाती? एक कॉमन नलिका में बदल जाती। ठीक है। अब देखिए, शुक्रवाहिनी का मेन काम क्या है? शुक्रवाहिनी जो है, यह अधिवृषण से अधिवृषण से शुक्राणुओं को शुक्राणुओं को शुक्राशय में लाने का क्या करती है कार्य? अब लाने का कार्य कह रहे हैं शुक्रवाहिनी, लेकिन शुक्रवाहिनी की कौन सी नलिका? स्खलन नलिका। भाई आगे शुक्रवाहिनी दो भागों में बढ़ गई, ये लगभग कितनी? ये लगभग दो सेंटीमीटर लंबी, कितनी लगभग? दो सेंटीमीटर लंबी नलिका है। ये नलिका ही किसमें खुलती? शुक्राशय में। किसमें खुलती? शुक्राशय में खुलती। ठीक है बच्चों, और यही नलिका किसको? शुक्राणुओं को, शुक्राणुओं को किसमें लाती है? शुक्राशय में लाती, में लाती। क्लियर? यानी शुक्राणुओं को किसमें लाती है? शुक्राशय में लाती। और इसी नलिका से क्या जुड़ा होता? मूत्रवाहिनी जुड़ी होती। ठीक है, क्या जुड़ी होती? मूत्रवाहिनी। समझ में आया? फिर है वक्षण नलिका। यह एक लंबी नलिका है जो प्रोस्टेट, ठीक है, यह एक लंबी नलिका है जो प्रोस्टेट और बल्बो यूरेथ्रल, अगली सहायक ग्रंथि कौन सी? बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथियां। यहां समझिए, वक्षण नलिका प्रोस्टेट ग्रंथि और बल्बो यूरेथ्रल, बल्बो यूरेथ्रल शिश्न के ऊपरी भाग में, ठीक है, ये बाह्य जननांग होता है पुरुष का, शिश्न के ऊपरी भाग में स्थित होती है। ये पुरुष का बाह्य जननांग है और ये शिश्न के ऊपरी भाग में स्थित है। तो जो बच्चों वक्षण नलिका होती है, ये क्या करती है? प्रोस्टेट ग्रंथि और बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि से होते हुए शिश्न को भेदती हुई बाहर की ओर खुलती। ठीक, कहां से? प्रोस्टेट और बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि को भेदती हुई शिश्न द्वारा बाहर की ओर खुलती है, की ओर खुलती है। ये देखिए, कहाँ पर किसको भेदती हुई, किसको कहाँ से होती हुई, प्रोस्टेट ग्रंथि, बल्बोयूरेथ्रल ग्रंथि, इनसे होती हुई शिश्न के द्वारा कहाँ की ओर खुलती है बच्चों, बाहर की ओर खुलती। साथ साथ इसी नलिका में, इसी नलिका से कॉमन नलिका के रूप में मूत्रवाहिनी भी खुलती। कॉमन नलिका के रूप में क्या खुलती है, मूत्र वाहिनी भी खुलती। और ये मूत्र वाहिनी कॉमन किसके साथ में, वक्षण नलिका के साथ खुलकर मूत्र मार्ग के द्वारा बाहर की ओर खुल जाती। ठीक है, यानी मूत्र वाहिनी भी जो है वो वक्षण नलिका में खुल जाती और वक्षण नलिका एक कॉमन नलिका के रूप में, वक्षण नलिका एक कॉमन नलिका के रूप में शिश्न के द्वारा कहाँ खुल जाती, बाहर की। समझ में आया बच्चों, समझ में आया? यानी वक्षण नलिका शुक्रवाहिनी का भाग, मूत्रवाहिनी यहाँ पर देखिए स्खलन नलिका, और स्खलन नलिका के बाद ये किससे, वक्षण नलिका से होती हुई, ठीक है, कहाँ पर शिश्न द्वारा कहाँ की ओर खुल जाती है, बाहर की ओर। क्लियर इतना क्लियर बच्चों? ये तो थी किसकी संरचना, शुक्रवाहिनी की। किसकी है, शुक्रवाहिनी। अगला देख लेते हैं शिश्न के बारे में। अगला देख लेते हैं शिश्न के बारे में। बच्चों शिश्न या इसको पेनिस कहते हैं, शिश्न होता है या ये क्या कहलाता है, ये पेनिस कहलाता है। ठीक है, जब आपने फिगर बनाया, ठीक है, तो फिगर में देखिए ये फिगर में देखिए इस तरीके से बना हुआ है फिगर। क्योंकि एक बार फिगर इसलिए और बनाना पड़ेगा, बिना पूरा इसका बनाए आप नहीं पढ़ पाओगे बेटा, नहीं समझ में आएगा आपको। ये ठीक है, ये जो पार्ट है यह देखिएगा, यह पुरुष का, पुरुष का बाह्य, पुरुष का बाह्य जननांग है।
ये पुरुष का कैसा बेटा? बाह्य जननांग होता है। यह लगभग पाँच से सात इंच लंबा होता है। यानी ये बाह्य जननांग है बच्चों, और ये जननांग जो है वो लगभग पाँच से सात इंच तक कैसा होता है? लंबा होता है। ठीक है, इससे मूत्रवाहिनी एवं मूत्रवाहिनी एवं वक्षण नलिका वक्षण नलिका एक कॉमन नलिका, एक संग्राहक नलिका, वक्षण नलिका संग्राहक नलिका के रूप में रूप में बाहर की ओर खुलती, बाहर की ओर खुलती। ठीक है बच्चों, अगला देखिए, यह यह जनन के समय, ठीक है, यानी यह मादा से, मादा या स्त्री से स्त्री से संयुग्मन के समय, संयुग्मन के समय समय। बच्चों, वीर्य को बताया था ना, शुक्राणु और प्रोटीन युक्त द्रव को क्या कहा जाता है? वीर्य कहते हैं, सीमेन कहते हैं। सीमेन यानी वीर्य। वीर्य को मादा की योनि में योनि में त्यागने का कार्य करता है। क्लियर? एक कार्य। दूसरा, शिश्न मूत्र त्याग में, मूत्र त्याग में भी भाग लेता है।
समझ में आया बच्चों? यानी ये पुरुष का बाह्य जननांग है। बाह्य जननांग या इसको मैथुनांग कहते हैं, मैथुनांग कहते हैं, या लगभग पाँच से सात इंच तक लंबा होता है। इससे मूत्रवाहिनी और वक्षण नलिका एक कॉमन नलिका, संग्राहक नलिका के रूप में बाहर की ओर खुलती है। दोनों संग्राहक नलिका के रूप में बाहर की ओर खुलती है। ये भाग जब किसी मादा से मैथुन करता है या संयुग्मन करता है किसी स्त्री से, तो यही भाग वीर्य को, सीमन को मादा की योनि में त्यागने का कार्य करता है। इसके अलावा ये भाग मूत्र त्याग में भी भाग लेता है। समझ में आ गया? ये किसके बारे में आपने पढ़ा? ये संरचना थी बेटा शिश्न के बारे में। ठीक है, आगे के क्रम में देखिए पढ़ लेते हैं। अगला देखिए भाग, अगला भाग है बच्चों सहायक ग्रंथियों का। अगला भाग क्या है? सहायक ग्रंथियां। ठीक, सहायक ग्रंथियां नर जननांग में कितनी होती? तीन। तीन सहायक ग्रंथियों में, यानी ये तीन होती हैं, तीन होती हैं। देखते हैं तीन, ये तीन होती। पहली देखिए, पहली बच्चों क्या है? शुक्राशय। पहली क्या है? शुक्राशय, सेमिनल वेसिकल, सेमिनल वेसिकल। ठीक है, पहली क्या है? शुक्राशय। शुक्राशय में देखिए यह पांच सेंटीमीटर लंबी ग्रंथि होती है। ठीक, कितनी बच्चों? ये पांच सेंटीमीटर। देखिए एक फिर छोटा सा फिगर बनाना पड़ेगा, क्योंकि बिना फिगर बच्चों काम नहीं चलने वाला हमारा, ठीक है ना। ये देखिए, फिर ये वाला पार्ट आप पढ़ रहे हो, ठीक है। तो ये लगभग पांच सेंटीमीटर की एक ग्रंथि होती है। यह स्खलन नलिका, बच्चों स्खलन नलिका तथा मूत्राशय के मूत्राशय के पास स्थित होती। यानी कहाँ स्थित होती है? स्खलन नलिका ये है, ये मूत्राशय है के पास में, ठीक है? मूत्राशय के पास हम ये कह सकते हैं पृष्ठ तल पर, पृष्ठ तल पर स्थित होती। क्लियर बच्चों बताइए, क्लियर? आगे देखिए, यह ग्रंथि शुक्राणुओं को तो संग्रहित नहीं करती नहीं करती, परंतु वीर्य का, वीर्य यानी सीमेन का सीमेन का साठ प्रतिशत भाग बनाती। कैसे बताते? अब शुक्राणु की एक बात है कि ये संग्रहित नहीं करती तो शुक्राणु के संग्रहण कहाँ होता है? तो ये भी देख लो, शुक्राणु का संग्रहण कभी आ जाए क्वेश्चन, वन मंथ तक तो कहाँ पर? अधिवृषण में। इसके बाद इसके बाद वन मंथ तक ही शुक्रवाहिनी में संचित होते हैं। अगर कभी भी बच्चों ये क्वेश्चन आए संग्रहण की तो एक मंथ तक तो अधिवृषण में, उसके बाद एक से डेढ़ या तीन महीने तक शुक्राणु जो है कहाँ संग्रहित होते हैं? शुक्रवाहिनी में, ठीक। तो जो शुक्राशय है ये शुक्राणुओं को तो संग्रहित नहीं करती, परंतु जो वीर है, जो सीमेन है, उसका साठ प्रतिशत भाग बनाती। कैसे कैसे बनाती ये देखते हैं। कैसे में देखिए, इसमें सीमिनो जेलिन, सीमिनोजेलिन बच्चों, फ्रक्टोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, कितना बढ़िया है, कितना अच्छा कंपोजिशन है ये देखिए। क्वेश्चन भी बहुत पूछा जाता है। गैलेक्टोज, प्रोस्टाग्लैंडिस, प्रोस्टाग्लैंडिस, थोड़ा सा साफ लिखें, बच्चे कमेंट्स करते हैं कि मैम कभी कभी कि कम आता है समझ में। कोशिश तो बच्चों पूरी होती है कि आपको लिखने वाला पूरा समझ में आए। हमने कहा ना बच्चों कि लिखना ज़्यादा होता है, इसलिए थोड़ा छोटा सा करना पड़ता है। प्रोस्टाग्लैंडिस आदि पाए जाते हैं। क्लियर? आप देखिए बच्चों, आदि पाए जाते हैं। इस संपूर्ण द्रव को, इस संपूर्ण द्रव को शुक्रिय प्रद्रव्य, शुक्रिय प्रद्रव्य या इंग्लिश में बात करें तो सेमिनल प्लाज्मा कहते हैं। वाह वाह, क्या क्वेश्चन है। आप मॉडल पेपर उठाइए, आप अनशॉर्ट पेपर उठाइए, उसमें देखिए क्वेश्चन कितना पूछा जाता है कि शुक्रिय प्रद्रव्य क्या है, शुक्रिय प्रद्रव्य का संगठन क्या है। ठीक है, आंसर आपका ये है कि शुक्रिय प्रद्रव्य वीर्य का कितना प्रतिशत, साठ प्रतिशत भाग बनाता है और इसमें semenogelin protein, fructose, galactose, prostaglandins आदि पाए जाते हैं। इस संपूर्ण द्रव को शुक्रिय प्रद्रव्य या सेमिनल प्लाज्मा कहा जाता है। ठीक बच्चों, अब देखिए जो शुक्राणु है कैसे यहां से पोषण लेते हैं। फ्रक्टोज है जैसे, ठीक है, इससे शुक्राणु, शुक्राणु एटीपी के रूप में, रूप में ऊर्जा प्राप्त करते हैं। किससे? फ्रक्टोज से। किससे बच्चों? फ्रक्टोज से। आप ये भी लिख सकते हो किसके रूप में, एटीपी के रूप में क्या प्राप्त करते हैं, ऊर्जा प्राप्त करते हैं। ठीक, सेमिनोजेलिन प्रोटीन इनकी सक्रिय बनाने का कार्य करती है। जो सेमिनोजेलिन प्रोटीन होती है ये शुक्राणु को कैसा बनाती, सक्रिय बनाती। ठीक बच्चों, प्रोस्टाग्लैंडिस, जो प्रोस्टाग्लैंडिस है ठीक है? ये प्रोस्टाग्लैंडिस संयुग्मन के समय, मैथुन के समय, मादा से मैथुन के समय, ठीक है? समय क्या करते हैं? योनि को योनि को संकुचित करते हैं, संकुचित करते हैं। इसके अलावा ये क्षारी होते हैं सब। ये कैसे होते हैं? क्षारी, यानी ये पूरा जो द्रव है, ये जो सेमिनल प्लाज्मा है, ये क्षारी होता है। और इसकी जो ये क्षारीयता है, ये योनि की योनि की अम्लीयता को अम्लीयता को कम करके शुक्राणुओं को शुक्राणुओं को सुरक्षा प्रदान करती है, सुरक्षा प्रदान करता है। समझ में आया बच्चों? आया समझ में? यानी फ्रक्टोज है, गैलेक्टोज है, इससे तो ऊर्जा प्राप्त करते हैं शुक्राणु। सेमिनोजेलिन वृद्धि का कार्य करती है। प्रोस्टाग्लैंडिस मैथुन के समय ये पहुँचते हैं कहाँ पर? योनि में, मादा की, और योनि को संकुचित करते हैं। साथ साथ जो योनि की अम्लीयता होती उसको ये कम करते हैं और शुक्राणुओं को सुरक्षा प्रदान करते हैं। समझ में आया बच्चों? शुक्राणुओं को क्या प्रदान करते हैं? सुरक्षा प्रदान करते हैं। ठीक है, तो ये तो थी किसके बारे में? ये तो थी आपकी शुक्राशय के बारे में, जो कि बहुत पूछा जाता है। आपके सामने देखिए सारे पॉइंट्स क्लियर हो गए। ठीक है, आगे दे चलते हैं बच्चों। अगली जो सहायक ग्रंथि है, अगली जो सहायक ग्रंथि है ये प्रोस्टेट। कौन सी? प्रोस्टेट ग्रंथि। ठीक, या इसको पुरोस्थि ग्रंथि कहते हैं। पुरोस्थि ग्रंथि क्योंकि नर में केवल पाई जाती। ठीक है, देखिए जब आपने ये बनाया यहाँ पर, ठीक, ये यहाँ, तो यहाँ पर देखिए जो बनी हुई है, ठीक, ये ग्रंथि है प्रोस्टेट। तो बच्चों देखिए क्या, यह केवल नर में पाई जाने वाली ग्रंथि, पाई जाने वाली क्या है ग्रंथि, यानी केवल और केवल किसमें पाई जाती? नर में। तो यह केवल नर में पाई जाने वाली ग्रंथि है। ठीक, यह स्खलन नलिका तथा मूत्र मार्ग के मध्य में स्थित होती है। ठीक, ये देखिए, ये है यहाँ मूत्र मार्ग है। तो ये कहाँ, यह स्खलन नलिका तथा मूत्र मार्ग के कहाँ स्थित होती है? मध्य में। ठीक, या मूत्र वाहिनी के कहाँ पर स्थित होती है? मध्य में। ठीक है बच्चों, या ये ग्रंथ, ठीक है, यानी हम ये कह सकते हैं इसमें पाया जाने वाला, पाया जाने वाला द्रव्य, द्रव्य वीर्य का यानी सीमेन का 25% भाग बनाता है। सीमेन का 25% भाग बनाता है। कितना? ये सीमन का 25% भाग बनाता है। ठीक है, कितने प्रतिशत? 25% भाग बनाता है बच्चों। ठीक, इसमें, इसमें पैक्टेट, इसमें पाया जाता है बच्चों क्या? पैक्टेट पाया जाता है, lysozyme, lysozyme, amylase, amylase, pepsinogen enzymes. ठीक है, पेप्सिनोजेन एंजाइम्स आदि पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। ठीक, ये काम क्या करते हैं ये देखिए, आदि पाए जाते हैं या वीर्य के स्कंदन को, स्कंदन को कम करते हैं। वाह, क्या पॉइंट है। कैसे? अभी इसके पहले आपने शुक्री प्रद्रव्य पढ़ा, शुक्री प्रद्रव्य पढ़ा। शुक्री प्रद्रव्य में जो द्रव्य है जैसे प्रोस्टाग्लैंडिस, ये क्या करता है? ये बच्चों वीर्य को, ये वीर्य को वीर्य को स्कंदन प्रदान करता, मतलब वीर्य को गाढ़ा करता है। स्कंदन का मतलब वीर्य को अत्यंत गाढ़ा, कैसा? अत्यंत गाढ़ा करता। और ये क्या करता है? ये वीर्य के स्कंदन को कम करता है, ये वीर्य के स्कंदन को कम करता है ताकि ताकि वीर्य योनि तथा अन्य जनन अंग जैसे अंडवाहिनी तक अंडवाहिनी तक आसानी से पहुँच सके। समझे बच्चों? यानी ये वीर्य के स्कंदन को कम करता है ताकि वीर्य आसानी से योनि और अन्य जनन अंग जैसे अंडवाहिनी तक पहुंचकर संयुग्मन की क्रिया कर सके। समझ में आ रहा? और जो ये द्रव होता है, या बच्चों, या सफेद रंग का, एक सफेद रंग का क्या है? तरल होता है। यानी जो ये है, ये सफेद रंग का क्या है? तरल। कब? संयुग्मन के समय। यहाँ पर देखिए, संयुग्मन के समय भाई यहाँ पर वीर्य गाढ़ा है बहुत, ठीक है। जब कोई नर किसी मादा से मैथुन या संयुग्मन करता है तो देखिए इसमें संकुचन होता है। भाई जब संयुग्मन करेगा बाह्य जननांग जैसे शिश्न से, तो इसमें दबाव से इन नलिकाओं पर भी दबाव पड़ता है, और दबाव किस पर आता है? शुक्राशय पर। तो जब शुक्राशय पर दबाव पड़ता है तो शुक्री प्रद्रव्य किसमें आता है? स्खलन नलिका। किसमें आता है बच्चों? स्खलन नलिका में। और स्खलन नलिका से होता हुआ ये द्रव्य संकुचन के कारण कहाँ आता है? वक्षण नलिका। और वक्षण नलिका के जब कॉमन डक्ट के पास आता है, कॉमन डक्ट क्या है? इसी इस भाग में देखिए जो स्खलन का जुड़ने का केंद्र है, वक्षण का जोड़ने का केंद्र, और यहीं पर मूत्र नलिका भी खुलती है। तो ये हो गया है कॉमन डक्ट, ठीक है। तो जब ये द्रव्य शुक्री प्रद्रव्य कहाँ आता है? वक्षण नलिका कॉमन भाग में, तो वहीं पर देखिए कौन सी ग्रंथि? प्रोस्टेट। प्रोस्टेट में संकुचन से द्रव्य निकलता है, इसमें पैक्टेट है, लाइसोजाइम, एमिलेज, पेप्सिनोजन। बच्चों ये जो एंजाइम होते हैं, ये एंजाइम सूक्ष्म जीवों को, सूक्ष्म जीवों को नष्ट करते हैं, यानी सूक्ष्म जीवों को नष्ट करते तथा शुक्राणु को शुक्राणु को सूक्ष्म जीवों से बचाते हैं, जीवों से बचाते हैं। और कहाँ के सूक्ष्म जीव? सूक्ष्म जीवों से बचाते हैं। और समझिए, योनि में। देखिए, अब आते जा रहे हैं क्वेश्चन तो समझते जाइए। सूक्ष्म जीव कहाँ? योनि में। योनि की दीवारों में। जब योनि पढ़ेंगे तो बच्चों योनि की जो ये दीवारें हैं, ठीक है, योनि की दीवारों में बहुत अच्छा क्वेश्चन, दीवारों में लैक्टोबैसिलाई, लैक्टोबैसिलाई जीवाणु पाया जाता है। लैक्टोबैसिलाई सहजीवी जीवाणु पाया जाता है जो योनि को अम्लीय बनाता है और योनि को सूक्ष्म जीवों से बचाने का कार्य करता है। स्वयं सूक्ष्म जीव है और योनि को अन्य सूक्ष्म जीवों से बचाने का कार्य। योनि नम रहती लेकिन सूक्ष्म जीव उसमें एंटर नहीं कर पाते। किसी तरीके से कवक जो होते हैं, अन्य सूक्ष्म जीव, जीवाणु विषाणु, उसमें एंटर नहीं कर पाते योनि में। क्यों? क्योंकि लैक्टोबैसिलाई जीवाणु होता है और ये अम्लीय बनाता है और योनि को सूक्ष्म जीवों से बचाता है। शुक्राणुओं को इस जीवाणु से, इस अम्लीयता से बचाने का कार्य लाइसोजाइम, एमिलेज और पेप्सिनोजेन एंजाइम करते हैं। ठीक है, यानी ये प्रोटेक्शन देते हैं शुक्राणुओं को। कौन कौन? लाइसोजाइम, एमिलेज और पेप्सिनोजन। कहां पर? योनि में। क्लियर बच्चों? ठीक। तो जैसे यहां पर आए तुरंत प्रोस्टेट से क्या निकला? ये द्रव्य निकले और वीर्य का स्कंदन, वीर्य का स्कंदन जो बहुत ज्यादा था गाढ़ापन, उस गाढ़ेपन को इन्होंने क्या कर दिया? कम कर दिया। जब कम कर दिया तो ये जो वीर्य है आसानी से शिश्न के द्वारा बाहर निकल आता और योनि मार्ग पर पहुंच जाता है। ठीक, क्लियर बच्चों? तो ये थी किसके बारे में? प्रोस्टेट के बारे में संरचना। ठीक है, आई होप आपको ये समझ में आ गई। अगला देखिए बच्चों, अगला जो है, अगली जो ग्रंथि है वो है बल्बो यूरेथ्रल। अगली जो ग्रंथि है, ग्रंथि का नाम क्या है? बल्बो, बल्बो यूरेथ्रल ग्रंथि। ठीक, ये देखिए अभी मैंने बताया ये शिश्न के ऊपर स्थित होती है। ठीक, ये ये एक एक पारदर्शी तरल का स्राव करती है।
ठीक, तरल संयुग्मन के समय के समय वक्षण नलिका में आ जाता है। ठीक, वक्षण नलिका में यह पुरुषों को मैथुन के लिए के लिए उत्तेजित करता है, उत्तेजित करता है। क्लियर बच्चों? यह मूत्र मार्ग को नम बनाता है। कितना कार्य प्लस यह शिश्न के माध्यम से, के माध्यम से योनि में पहुंचकर, योनि में पहुंचकर योनि को, योनि को नम बनाता है। ठीक, कितने सारे शिश्न के ऊपर स्थित पारदर्शी तरल का स्राव संयुग्मन के समय वक्षण नलिका में आ जाता है, पुरुषों को मैथुन के लिए उत्तेजित करता है, मूत्र मार्ग में आता तो मूत्र मार्ग को नम बनाता है, शिश्न के माध्यम से कहाँ पहुँचता है? मादा की योनि में, तो योनि को भी नम बना देता है, जिससे मैथुन में क्या होती? इंटरकोर्स में आसानी होती। यानी पुरुष को किसी फीमेल से, मादा से इंटरकोर्स यानी मैथुन में क्या होती? आसानी। क्लियर बच्चों? ये थी, थी सहायक ग्रंथि तीसरी। ठीक, अब देखिए एक टॉपिक है आपका पुरुषों में, पुरुषों में यौनारंभ, यौनारंभ। ठीक, एडोलेसेंसेस ऑफ मेल या प्यूबर्टी ऑफ मेल। ठीक है, पुरुषों में यौनारंभ देखिए, यौनारंभ, यौनारंभ तेरह से चौदह वर्ष की आयु में प्रारंभ, यानी जो बालकों में यौनारंभ है ये तेरह से चौदह वर्ष की आयु में प्रारंभ होता है। इसमें अंतराली कोशिकाओं से स्रावित वेरी वेरी इंपॉर्टेंट अंतराली कोशिकाओं से स्रावित से स्रावित टेस्टोस्टेरोन स्टीरॉन हार्मोन मुख्य रूप से से भाग लेता है। तभी तो मैंने आपको बताया था कि ये कौन सा है? ये पुरुष विकास हार्मोन है। कौन सा है? ये पुरुष विकास हार्मोन। ठीक। क्या क्या काम करता है? भाग लेता है। जैसे क्या क्या लक्षण विकसित होते हैं यौनारंभ में? जैसे लक्षण में देखते हैं। जैसे जैसे बच्चों, चेहरे पर दाढ़ी मूछे निकलना मूछे निकलना, आवाज़ का भारी होना, का भारी होना, कंधों का चौड़ा होना, कंधों का चौड़ा एवं मांसपेशियों का पेशियों का मज़बूत होना, सारे करेक्टर डेवलप होते हैं बच्चों में, ठीक है? शुक्राणुओं का शुक्राणुओं का निर्माण प्रारंभ होना प्रारंभ होना, जघन स्थलों में स्थलों में बालों का उगना। बच्चों, इन सारे लक्षणों को द्वितीयक गौण लैंगिक लैंगिक लक्षण भी कहते हैं। कभी भी आपसे द्वितीय गौण लैंगिक लक्षण पुरुषों के याद है तब भी ये लिखना। यानी तेरह से चौदह वर्ष की आयु में बालकों में अंतराली कोशिकाओं में वृषण की अंतराली कोशिकाओं से टेस्टोस्टेरोन का स्राव होता है, तब बालकों में निम्न परिवर्तन दिखाई देते चेहरे पर दाढ़ी मूछें निकलना, आवाज़ का भारी होना, कंधों का चौड़ा, मांसपेशियों का मज़बूत होना, जघन स्थलों में बालों का उगना, शुक्राणुओं का निर्माण प्रारंभ। ये सारे समझ में आया बच्चों? आज के इस लेक्चर को हम यहीं समाप्त करते हैं। ये आपका नर जननांग पूर्णतया समाप्त हुआ, ठीक है। अभी आपको इसमें शुक्राणु की संरचना पढ़नी है, ठीक है? तो इसके आगे के वीडियोस में शुक्राणु की संरचना बताएँगे और मादा जननांग को शुरू करेंगे, ठीक है? तो बच्चों, ये लेक्चर को देखिएगा, समझिएगा, जो भी प्रॉब्लम हो आप हमें कमेंट्स के माध्यम से ज़रूर बताइएगा, ठीक है? समझिए और पढ़िए। तब तक के लिए बच्चों, take care and good bye.